हेलो फ्रेंड्स आज हम बना रहे हैं उंधियो यह गुजरात की स्पेशल डिश है और मैं मुझे बहुत अच्छी लगती है बनाना स्टार्ट करने पहले मुठ्या बनाएंगे सबजी के लिए तो उसके लिए हमने 50 ग्राम मेथी लिया है उसे अच्छे से वाश करके आप कट करके रख लिजे और उसमें मैं डालूंगी वन स्पून अजवाइन और यह अद्रक लसन मिर्च का पेस्ट मैं पेस्ट बना के रखे रहती हूं और डिरेक्ली उसे यूज़ करती हूं सब चीजों में आप वन टू टू स्पून आप डाल सकते हैं जैसा आपको चटक करतेंगे तो ज्यादा अच्छा बनेगा अगर सिर्फ सबजी के लिए बनाना है अगर इसे आप चाय के साथ भी ऐसे खा सकते हैं पकोड़ी की तरह तो आप बेसन जादा यूज़ कर सकते हैं दो स्पून ओयल डाला है और सॉल्ट डाला है हम मैं अपने हाथों का यूज़ है अब strengths से पहले इसको R梨 पूरा मिक्स कर देंगे उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी लेंगे पानी से चिडग चिरड़क चिरखके इसे बाइंडिंग बनाएंगे जैसे आप पकॉड़ी की बाइंडिंग बनाते हैं उसी हिसाब से बनाना आपको देखे कैसे मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल रहे हूं एक साथ अब जादा डाल देंगे तो आपकी यह डो गीला हो जाएगा और आपकी पकॉड़ी नहीं बन पाएगी अच्छी वह आप सर्कुलर भी बना सकते हैं मैं ओवल शेप ऐसे दूंगी आप देख सकते हैं ऐसे मैं सारे रेडी कर लोंगी यह मेरे आजबन वीच में खा रहे हैं उन्हें ऐसे बहुत पसंद है तो सारी मुठिया हमारी रेडी हो गई हैं अब मैं ऑईल लोंगी उसमें मैंने मीडियम फ्लेम पे आपको गर्म करना है मतलब बहुत जादा गरम हो जाएगा तो आपकी मुठिया क्या होगी बाहर से तो रेड हो जाएगी अंदर से कच्छी रह जाएगी तो इसलिए आपको इसको चलाते रहना है बीच बीच में और अच्छे से 10 मिनट लगेंगे मीडि या बन रही है इसे आप चाय के साथ भी यूज करिए बहुत अच्छी लगती है आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं यह देखिए यह मैं चार लोगों के इसाब से बना रही हूं अगर मतलब अगर आपको ज्यादा चाहिए तो आप ज्यादा अमाउंट यूज करिएग यह अब मारी मुठिया अब रेडी हो गई है यह मैं तेल से अब निकाल लेती हूं केचिन टावल या आप टीशू पेपर पर निकाल लीजे ताकि एकसे सोयल इसका निकल जाए देखिए बहुत अच्छी बनी है मुठिया बस अब मैं सारे निकाल लूँगी यह देखिए अब हमारी मुठिया अब सारी रेडी हो गई है अब हम सबजी की त्यारी करते हैं इसके लिए मैं बहुत सारी सबजियां चाहिए बैगन लिया है मैंने सेम लिया है दो आलू लिया है शकरकन लिया है स्वीट पोटेटो बोलते हैं कच्चा केला लिया है और यह सूरन लिया है यम भी बोलते हैं से या रतालू बोलते हैं कई लोग अब मैं उन्दियों के लिए मसाला बना रही हूं मैंने दो स्पून लसन लिया है और चार स्पून के करीब मैं नारियल लोंगी फ्रेश नारियल है फ्रेश कोकोनट इसे आप आप इसका ब्राउन पार्ट आप निकाल दीजे दो स्पून आप ग्रीन कोरियंडर लेंगे और वन स्पून के करीब मुंफली लेंगे इसका कोर्स पेस्ट बनाईएगा मतलब स्पूथ स्मूथ पेस्ट नहीं बनाईएगा और यह अद्रक लसन मिर्च का पेस्ट है यह मैं दो स्पून के करीब यूज करूंगी यह हल्दी है वन स्पून अजवाइन वन स्पून सफेद तिल है वाइट तिल बोलते से इसे आप दो से तीन स्पून यूज कर सकते हैं इसका टेस्ट बहुत अच्छा था मसाले में और यह गरम मसाला है अदर्वाइस और कोई नीलिया है और सॉल्ड डाला है और यह हमारे पास धनिया की पत्ती है वह डाला है धनिया बहुत जारा पड़ेगा और यह मैंने मुठ्या जिसमें तली थी वह तेल मैंने यूज किया है दो से तीन स्पून आप तेल यूज करिए और फिर इसको मिक्स कर लीजे अच्छे से यह देखिए अच्छे से मैं मिक्स कर रहे हूं और अब मैं सारी सबजियों में यह मसाला भरूंगी तो यह मैरिनेट जैसे करते हैं सबजियों को तो यह मैंने यम लिया है अच्छे से वाश करके कट कर लिया है और आलू और स्वीट पटेटो लिया है तो यह दोनों को मैं मोरे मैं MAY campaign आइप दोनों में मसालों मैं मिक्स कर दूंग वन स्पून के करीब और इसमें हम डालेंगे अद्रक लसन मिर्च का पेस्ट आप अलग अलग भी डाल सकते हैं सारी चीजें तो दो स्पून आपको अद्रक लसन मिर्च का पेस्ट डालना है इसके बाद हम इसमें लेयर बनाते हैं तो सबसे नीचे हम डालेंगे सेम या फिर आप सूर्ती भी बोलते हैं कई लोग और उसके उपर हम ग्रीन पीज रालेंगे मटर उसके उपर हम कच्छा केला आलू और शकरकंदी इनमें मसाला लगा के हमने रेडी कर लिया था और उसको हम उसकी लेयर लगाएंगे उसके उपर से हमने यम का लेयर लगाया है सूरन का ल इसके उपर हम क्या डालेंगे इसके उपर मुठिया जो हमने बनाई थी सबसे उपर हम मुठिया की लेयर लगाएंगे देखिए कैसे मैं लगा रही हूं सारी लेयर अब हम थोड़ा पानी डालेंगे तो जिस बोल में मैंने मसाला रेडी किया था उंधियों का उसी में मैं पा चार सीटी तक पकाएंगे या फिर धीमे आज पे 15 मिनट तक पकाईएगा यह सारा हमारा रेडी हो गया है और इसे आप चपाती के साथ खाईए पुलाओ के साथ खाईए राइस के साथ खाईए बहुत अच्छी लगती है थैंक यू शेयर जरूर करिएगा